तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो हमारी सीरीज चल रही है हिस्ट्री के टॉप 1000 क्वेश्चंस, यानी आने वाले जो भी आपके एग्जाम्स हैं, चाहे वो SSC GD का हो, यूपी पुलिस का हो या कोई भी अदर एग्जाम, तो उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज होने वाली है। इसका सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट आपने नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। आज का सबसे पहला प्रश्न है, यानी दस क्वेश्चन हम प्रीवियस वीडियो में शुरू कर यानी कंप्लीट कर चुके थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? गीता रहस्य। ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Bal Gangadhar Tilak, C Vinoba Bhave या डी गोपाल कृष्ण गोखले। तो इसका सही जवाब है option number B Bal Gangadhar Tilak. यानी गीता रहस्य जो ग्रंथ है ये लिखा गया बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। नेक्स्ट है, दक्षिण अफ्रीका के किस RAILWAY स्टेशन पर महात्मा गांधी को ट्रेन से फेंका गया था? यानी उनको जो है ट्रेन से उतार दिया गया था, ट्रेन से नीचे धकेल दिया गया था। तो दक्षिण अफ्रीका का जो स्टेशन था ये था ऑप्शन नंबर बी पीटर मार यानी मारित्सबर्ग, पीटर मारित्सबर्ग। इस RAILWAY स्टेशन पर ही महात्मा गांधी की जो थी बेइज्जती की गई थी, यानी उनको ट्रेन से उतार दिया गया था। नेक्स्ट है नंबर थर्टीन, भारत को स्वतंत्रता प्राप्ति के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी तो उस टाइम जो इंग्लैंड में सरकार थी, option number A Labour Party, यानी उस टाइम इंग्लैंड में लेबर पार्टी की सरकार थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यह किस वर्ष राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम पहली बार गाया गया था? यानी कौन से वर्ष जो वंदे गीत वंदे भारत है, सॉरी वंदे मातरम है, जो हमारा राष्ट्रीय गीत है, ये गाया गया था। तो ये गाया गया था ऑप्शन नंबर ए अट्ठारह सौ छियानवे, एटीन नाइन्टी सिक्स में, यानी अठारह सौ छियानवे में पहली बार हमारा जो राष्ट्रगीत है वंदे मातरम ये पहली बार गाया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मिर्जा गालिब किस बादशाह के समय में थे? यूँ कह सकते हैं इनमें से किसके समकालीन थे मिर्जा गालिब? तो ये थे option number C Bahadur Shah द्वितीय, यानी मिर्जा गालिब बहादुर शाह द्वितीय के समय में थे या इनके समकालीन थे। नेक्स्ट है सिक्सटीन, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, ठीक है, तो ये था option number C William Bentinck. William Bentinck क्या था? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सेवनटीन में हमसे कहा गया भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? यानी भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला गवर्नर जनरल, तो ये जो शुरू की थी option number A Lord Dalhousie, यानी भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? यानी वो कौन से सिख गुरु हैं जिन्होंने यानी गुरु नानक की जो जीवनी है वो लिखी? तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा, Guru Arjan Dev. Option number D Guru Arjan Dev. Next है क्वेश्चन नंबर 19, इसमें कहा गया है शाहजहां के काल में कौन यूरोपियन यात्री भारत आया था? कौन सा जो यूरोपियन यात्री था वो भारत आया था? तो option number D Peter Mundy. Peter Mundy क्या है? ये शाहजहां के काल में ही एक यूरोपीय यात्री था जो भारत आया था। नेक्स्ट है जहांगीर को कहाँ दफनाया गया था, या यूँ कह सकते हैं कि जहांगीर का दस, जो मकबरा है वो कहाँ पर है। तो इसके ट्रिक मैंने अभी कल ही अपलोड किया अपने चैनल पर, आप देख सकते हैं। सभी प्रमुख मकबरे भारत के जितने भी मकबरे जो भी एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं वो सारे के सारे उसमें ट्रिक के साथ मैंने आपको बताए हैं। तो मैंने क्या बताई थी कि जहांगीर यानी कि जागीर, तो हमारी जो जागीर होती है उसके लिए हम किसी से भी लोहा ले सकते हैं, तो लोहे से हो जाता है लोहार यानी कि लाहौर। तो जहांगीर को कहाँ दफनाया गया था? लाहौर में दफनाया गया था, यहीं पर इसका मकबरा है। तो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई, इसको लाइक शेयर करना ना भूलें और इसका पहला पार्ट देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।